हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे कि fraction के जो एडिशन होते हैं वो कैसे किए जाते हैं, ठीक है। क्योंकि बच्चे जो होते हैं वो मोस्टली इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि इनका जो एडिशन है फ्रैक्शंस का वो कैसे किया जाता है। तो ये मैं फिफ्थ क्लास की बुक है और चैप्टर है प्रैक्टिस फोर है, ठीक है, और चैप्टर fraction है। तो हम इसमें बहुत सारे सवाल दिए हुए हैं, तो हम सभी तो सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि फिर वीडियो जो है बहुत लंबा हो जाएगा। लेकिन हम इसमें से दो दो तीन तीन सवाल जो हैं आपको सॉल्व करके बता देंगे, जिससे आपको जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ जाएगा कि इस तरह के जो सवाल हैं वो आपको कैसे सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे add and express in the lowest form, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। ओके, प्रैक्टिस फोर है, class 5 है, ठीक है। आ, सवाल है वन का, हम लिख लेते हैं पहले कि क्या करना है। Add and express in the lowest form, ठीक है। तो हम ए से शुरू करते हैं। पहला सवाल है आपका two upon seven and four upon nine, ठीक है। अगर इस तरह के सवाल हैं और आपको एडिशन करना है तो आप कैसे करोगे। सबसे पहले तो हम इसको एडिशन वाले फॉर्म में लेके आएंगे, two upon seven plus four upon nine, ठीक है। अगर आपके पास ऐसे सवाल हैं तो आप कैसे सॉल्व करोगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका एलसीएम निकालते हैं, ठीक है। अगर आपके पास दो नंबर हैं एलसीएम निकालने के लिए और उसमें एक प्राइम नंबर है, तब आप एक काम कर सकते हो, आप डायरेक्ट इनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही आपका एलसीएम होता है, ठीक है। क्योंकि सेवन एक ऐसा नंबर है जो या तो वन से कटेगा या फिर खुद से कटेगा, ये प्राइम नंबर है। तो आप एक काम करो, नाइन और सेवन को मल्टीप्लाई कर दो, आपका जो एलसीएम है वही आएगा, ठीक है, सिक्सटी थ्री, ठीक। तो अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करने के लिए सेवन से सिक्सटी थ्री को डिवाइड करते हैं। नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री होता है, है ना, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, और नाइन से फिर टू को मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ हो जाएगा एटीन, ठीक है। सेवन से सिक्सटी थ्री को डिवाइड किया, नाइन टाइम्स गया और उस नाइन से हमने टू को मल्टीप्लाई किया तो नाइन टू जा एटीन, ठीक है। आपको ये प्रोसेस ध्यान में रखना है कि सेवन से सिक्सटी थ्री को डिवाइड करना है, ठीक है। Sixty three divided by seven and multiply two, ठीक है, ये प्रोसेस होता है। आपको सिक्सटी थ्री को सेवन से डिवाइड करना है, फिर जो आपके पास जो आंसर आता है उससे आपको टू को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। ये फर्स्ट स्टेप होता है और ये सेकंड स्टेप होता है। तो वही हुआ, सेवन से सिक्सटी थ्री, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री और नाइन टू जा एटीन, तो आपका आया एटीन प्लस नाइन सेवन जा। अब हम यहाँ का क्या करेंगे, नाइन से सिक्सटी थ्री को डिवाइड करेंगे तो नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ठीक है। अब हम इसको प्लस कर देंगे, एट और एट क्या होता है, सिक्सटीन होता है, ठीक है। सिक्सटीन के सिक्स, हाथ में वन है, टू और वन थ्री और वन जो कैरी थी आपकी वो आ गई फोर्टी सिक्स अपॉन सिक्सटी थ्री, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, आपको क्लियर हुआ। अब हम नेक्स्ट सेकंड सवाल भी सॉल्व करते हैं, इससे क्या होगा कि आपको अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। One upon five and three upon ten, ठीक है। अब आप क्या करोगे, इसको हम सबसे पहले प्लस के फॉर्म में लेके आते हैं, ठीक है। One upon five plus three upon ten, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या था, प्राइम नंबर था, तो हमने क्या किया, इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पे सिक्सटी थ्री आ गया, लेकिन यहाँ पे प्राइम नंबर नहीं है तो हम इसका एलसीएम निकालते हैं। वैसे क्या होता है कि जब दो नंबर हैं आपके पास और छोटे नंबर से बड़ा नंबर भी डिवाइड होता है, तो अगर आप जो बड़ा नंबर होता है ना वो एलसीएम होता है, लेकिन आप यहाँ पे ऐसे फाइंड कीजिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। यहाँ पे फाइव है तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, ठीक है। तो अब आप अगर फाइव से टू को मल्टीप्लाई करते हो देन आपके पास टेन आता है, तो यही एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। टेन एलसीएम है आपका, ठीक है। तो फाइव टू जा टेन होता है, फाइव टू जा टेन और टू वन जा टू, हमने यहाँ पे किया था ना। सबसे पहले क्या करेंगे, फाइव से टेन को डिवाइड करेंगे, टू आएगा और उस टू से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू वन जा टू प्लस, अब टेन से टेन को डिवाइड करेंगे वन आएगा, वन से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे देन थ्री आएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, थ्री और two five upon ten, then answer क्या होगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो वन अपॉन टू जो है आपका आंसर होगा, ठीक है। आपको प्रोसेस क्लियर हो रहा है कि आपको कैसे करना है, ठीक है। एक और सवाल हम आपको फाइनल में बताते हैं, इससे आपको जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट टाइप के सवाल लेंगे, ठीक है। नहीं तो जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अगर मेरे वीडियो जो हैं आपके लिए हेल्पफुल होते हैं और तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम डेली टू डेली इस तरह की वीडियो लेके आते हैं जो आपकी स्टडी के लिए हेल्पफुल साबित हो। और अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो मैं भी मोटिवेट होती हूँ कि हाँ चलो हम जो आप लोगों के लिए वीडियोस लाते हैं वो आपको हेल्पफुल हो रहे हैं, वीडियोस लाइक हो रहे हैं, सब्सक्राइबर हो रहे हैं, तो फिर हमें भी अच्छा लगता है कि हमारी जो मेहनत है वो कहीं ना कहीं लोगों को पसंद आ रही है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, एट और ट्वेल्व का एलसीएम निकालेंगे। आपको जैसे अभी हमने बताया ना, यहाँ पे बताते हैं, ठीक है। एट और ट्वेल्व है, ठीक है। तो एलसीएम के लिए क्या करेंगे हम, आ, वैसे तो होता है कि हम स्मॉल नंबर से शुरू करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम क्या करते हैं, एट और ट्वेल्व है देन हम फोर से कर सकते हैं क्योंकि दोनों ही फोर से डिवाइड हो रहे हैं। तो फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ठीक है। अब क्या होगा कि आप इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर टू जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो आपका जो एलसीएम है वो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इस एट से ट्वेंटी फोर को डिवाइड करेंगे, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ठीक है, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और उस थ्री से अगर हम इस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे देन नाइन आएगा। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और थ्री थ्री जा नाइन प्लस ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और टू फाइव जा टेन, ठीक है। तो अब ये क्या हो गया, टेन में अगर हम नाइन प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइनटीन हो जाएगा, ठीक है, नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी फोर ये इसका आंसर हो जाएगा। ओके ओके, तो अब आपको जो है वो क्लियर हो गया होगा। तो हम नेक्स्ट टाइप ऑफ नेक्स्ट लेते हैं, ठीक है, सेकंड का। सेकंड में है add the mixed numbers, give the answer in the simplest form, ठीक है। अब यहाँ पे हम सवाल लिखते हैं पहले सेकंड नंबर, ठीक है, add the mixed number numbers, give the answer answer in the, ठीक है। हम ये इसलिए लिख देते हैं जिससे कि अगर आप वीडियो देखो, क्योंकि बुक्स तो हमने आपको एक बार दिखा दी, उसके बाद फिर अगर आपने उसे पढ़ा नहीं पढ़ा, लेकिन अगर आप वीडियो देखोगे तो आपको यहाँ पे पढ़ने से क्लियर हो जाएगा कि हाँ आपको इसमें करना क्या है, ठीक है। नहीं तो हम डायरेक्ट भी टू का ए लिख के इसको सॉल्व कर सकते थे, लेकिन हम नहीं चाहते कि आपको किसी तरह का कोई कन्फ्यूज़न हो, इसलिए हम इस तरह से लिख के उसके बाद सवाल सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे इसको सॉल्व करने के लिए, सबसे पहले मिक्स fraction को इम्प्रॉपर fraction में चेंज करेंगे। तो इसके लिए क्या करना होगा, थ्री वन जा थ्री और उस थ्री से हम वन को प्लस करेंगे, देन फोर, थ्री वन जा थ्री और थ्री और वन क्या होता है, फोर होता है, ठीक है। तो four upon three plus three two जा सिक्स और वन सेवन, ठीक है, तो सेवन अपॉन थ्री, ठीक। अब हम क्या करेंगे, जब दोनों तरफ नीचे सेम नंबर है तब इसका क्या होता है, एलसीएम सेम नंबर वही थ्री का थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब थ्री वन जा थ्री होता है और थ्री वन जा थ्री होता है, तो आपको कुछ करना ही नहीं है, ऊपर भी आप फोर प्लस सेवन लिख दीजिए, ठीक है। तो आंसर होगा आपका इलेवन अपॉन थ्री, ठीक है। अब आप इसको क्या करते हो, कर इसको इस तरीके से इलेवन अपॉन थ्री आया। अब आप क्या करोगे, थ्री से इलेवन को डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो थ्री थ्री जा नाइन होता है, अब इलेवन से नाइन गया तो क्या हुआ आपका, टू बचेगा। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ओके। तो हमारा आंसर क्या आया, इलेवन अपॉन थ्री, ठीक है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, मिक्स fraction में भी ला सकते हैं, या तो आप इतना भी आंसर कर सकते हो, लेकिन अगर इसके आगे भी तो फिर इसको इस तरीके से कर सकते हैं। इसको डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने पे, ठीक है, यहाँ जो होता है थ्री होल, उसको हम यहाँ पे लिखते हैं थ्री होल और जो रिमाइंडर होता है इसको यहाँ लिखते हैं और जिससे हम डिवाइड करते हैं वो यहाँ पर लिखते हैं, ठीक है। Three whole two upon three, three three जा नाइन, नाइन टू जा इलेवन अपॉन थ्री, आपका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। अब सेकंड सवाल है आपका, बी नंबर में सवाल है one whole three upon seven, ठीक है, plus two whole two upon seven, ठीक है, ये आपका सवाल है। तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सेवन वन जो सेवन और सेवन थ्री कितना होता है, टेन होता है, सेवन वन जो सेवन, सेवन और थ्री टेन, ठीक है। इससे इसको मल्टीप्लाई करते हैं और इससे इसको प्लस करते हैं, ठीक है। सेवन वन जो सेवन और फिर उस सेवन से इस थ्री को प्लस कर देंगे, देन यहाँ पे आएगा टेन अपॉन सेवन, ठीक है, प्लस अब सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन में टू प्लस करेंगे then sixteen, sixteen upon seven, okay, आपको क्लियर हो गया। अब फिर वही, अब नीचे जब सेम नंबर है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आप सेवन का सेवन लिखिए यहाँ पे, ठीक है। और जब नीचे सेम नंबर है, यहाँ पे भी वही है, तो आपको कुछ करना नहीं है, ऊपर भी टेन प्लस सिक्सटीन हो जाएगा आपका, ठीक है। वैसे प्रोसेस ये होता है कि जब जो नीचे नंबर होता है उससे हम इसको डिवाइड करते हैं, जो नंबर आता है उससे हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे सेवन है, यहाँ पे भी सेवन है, तो वन ही आएगा और वन से आप किसी को भी मल्टीप्लाई करोगे तो वही नंबर आता है, इसलिए ऊपर नीचे आपको सेवन का सेवन आ जाएगा और ऊपर भी टेन, टेन प्लस सिक्सटीन हो जाएगा, तो आपको कुछ करना ही नहीं है इसमें। Twenty six upon seven answer हो जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स अपॉन सेवन ये आपका आंसर हो सकता है। और इसके आगे अगर आप इसको मिक्स fraction में चेंज करोगे देन सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ठीक है, ये फाइव बचेगा, तो थ्री होल है, तो आप क्या करोगे थ्री होल और फाइव अपॉन सेवन, ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। ओके, नेक्स्ट सी नंबर, हम आपको दो दो तीन तीन सवाल इसलिए बता रहे हैं जिससे कि अगर आपका एक में कुछ डाउट्स रह जाए तो जब आप दूसरा सवाल देखो तो आपका उसमें क्लियर हो जाए, और फिर तीनों सवालों में थोड़ा थोड़ा डिफरेंट आपको दिखेगा तो वो चीज़ें आपकी धीरे धीरे क्लियर हो जाएंगी। और आप वीडियो जो है ना वो पूरा देखना, अगर होता है बाई चांस आप स्किप करके देख रहे हो और हमने कुछ पॉइंट बताया वो आपका मिस हो गया तो आपका <clears throat> जो डाउट्स हैं हो सकता है वो वहाँ के वहाँ ही रह जाएं। सॉरी, हमने यहाँ पे ये ऐसे कर दिया है तो हम इसको यहाँ पे काम कर दें, ठीक है, इसको हम यहीं पे fraction चेंज कर देते हैं। फाइव थ्री जा फिफ्टीन और टू सेवनटीन, ठीक है, सेवनटीन अपॉन फाइव हो जाएगा, प्लस फाइव थ्री जा फिफ्टीन और थ्री एटीन हो जाएगा, ठीक है। अब ये, ये प्रोसेस में आ जाएगा, ठीक है, तो फाइव का फाइव ही हो जाएगा, ठीक है, और ऊपर सेवनटीन प्लस एटीन ही है। ओके, तो हम इसको प्लस करेंगे एट और सेवन, फिफ्टीन की फाइव, हाथ में वन, वन वन टू और वन थ्री, ठीक है।
और यहाँ पे फाइव। अब ये थर्टी फाइव अपॉन फाइव है तो यहाँ पे डिवाइड क्या होगा, ये तो सीधे सीधे कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो ये जो सेवन है वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपको अब ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गए होंगे। तो अगर आप इसकी प्रैक्टिस करोगे धीरे धीरे तो आपको ये सभी सवाल इसी कॉन्सेप्ट से लेके जाना है, इसी प्रोसेस से लेके जाने हैं, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। फिर भी अगर आपके पास कोई डाउट है तो आप उसका कमेंट करना, मैं उसको क्लियर कर दूँगी, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका ये थ्री नंबर्स वाले हैं, ठीक है, इसमें ऐड लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम ए नंबर से स्टार्ट करते हैं। सेम प्रोसेस है, बस आपका जो सवाल देने का तरीका है ना, बस वही थोड़ा चेंज कर दिया गया है। और बच्चे थोड़े से सवाल चेंज होने से कभी-कभी जब उनके लिए न्यू कॉन्सेप्ट्स रहते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि अरे अब इसका क्या करें, तो बस वही चीज़ है। बाकी अगर आपको एक कॉन्सेप्ट पता है तो धीरे-धीरे आप टोटल कर लोगे, बस हल्का हल्का कन्फ्यूज़न रहता है। जैसे कि अभी हमने आपको बताया था कि अब देखिए यहाँ पे अगर कुछ भी नहीं है इसका मतलब नीचे वन है, तो थ्री और फाइव इन दोनों में आपके पास जो थ्री है वो एक प्राइम नंबर है, तो आपको इसका कुछ निकालना नहीं है एलसीएम, आप सीधे इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। फिफ्टीन आया और उसके बाद थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव, यहाँ पे फाइव आ जाएगा। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, वो जो फाइव आया आपका उस फाइव से हमने वन को मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे फाइव आया, ठीक है। प्लस फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और जो थ्री आ रहा है उस थ्री से हम टू को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री टू ज़ा सिक्स, और यहाँ पे वन है, देन हम फिफ्टी, फिफ्टी से वन को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा यहाँ पे फिफ्टीन, ठीक है। फिफ्टीन में फाइव प्लस करते हैं तो हमारा क्या आता है, ट्वेंटी आता है। ट्वेंटी में सिक्स को प्लस करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा, ठीक। और अब ओके, तो हम क्या करेंगे अब फिफ्टीन से ट्वेंटी सिक्स को डिवाइड करेंगे। हमने अभी आपको लास्ट में बताया था ना पहले उसी तरीके से। तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी होता है, देन हम यहाँ पे फर्स्ट टाइम देंगे तो फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, सिक्स से फाइव गया वन, टू से वन गया वन, ठीक है। तो ये वन होल है तो हम इसको यहाँ पे लिखेंगे वन होल, ठीक है। रिमाइंडर को हम यहाँ ऊपर लेके जाते हैं एंड इसको <clears throat> ये हमारा आंसर हो गया, ठीक। आपको धीरे धीरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे। अब ध्यान से देखना वीडियो को, तो आपके जो जितने तरह के डाउट्स हैं ना धीरे धीरे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। और फिर मैथ ऐसी चीज़ है जिनकी आपको प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम मैथ देखते हैं ना तो हमें लगता है कि अरे ये तो बहुत ईजी है, हो जाएगा, हमें समझ में आ गया, लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्योंकि जब आप उसको बनाने बैठोगे ना तो आपको वो वापस से बहुत सारे डाउट्स सामने आने लगेंगे कि ये कैसे होगा, वो कैसे होगा। तो जब तक आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे ना तब तक आपको वो चीज़ें क्लियर नहीं होती हैं। देखने में लगता है कि अरे ये आ गया मुझे समझ में, अब कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आप उसको सॉल्व करोगे तो सारी प्रॉब्लम्स आपके सामने आने लगेंगी।
ठीक है। तो आप प्लीज़ इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करना, सिर्फ देख के मत छोड़ना, ठीक है। प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है चीज़ों की। <coughs> तो हम इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या है, फोर, एट और सिक्सटीन, तो हम इसका एलसीएम निकालेंगे। तो हम इसको देखिए तीनों नंबर जो है वो फोर से मल्टीप्लाई होते हैं, तो हम इसको फोर से ही कर देते हैं, ठीक है। फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है। अब ये टू बार भी जाएगा, वन टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, फोर से टू को और इस टू से इस टू को, तो ये क्या हुआ, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन हमने यहाँ लिखा। अब फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन, उस फोर से हमने वन को मल्टीप्लाई किया, फोर, एट टू जा सिक्सटीन, टू थ्री जा सिक्स, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, वन सेवन जा सेवन। तो <clears throat> आपको प्रोसेस सारा पता है कि ये किस तरीके से सॉल्व किए जाते हैं ना। अब हम इसको प्लस कर देंगे, सिक्स फोर टेन होता है, टेन सेवन, ओके। तो अब हम इसको प्लस करेंगे, फोर और सिक्स टेन होता है, ten seven seventeen upon sixteen, ठीक है। तो अब हम सिक्सटीन से सेवनटीन को डिवाइड करेंगे तो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, नीचे भी वन आए, ओके। तो ये क्या हो जाएगा, वन होल वन अपॉन सिक्सटीन, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल क्या है हमारा, नेक्स्ट है हमारा टू अपॉन थ्री, ठीक है, four upon nine and seven upon fifteen, ठीक है। तो हम इसको सबसे पहले प्लस के फॉर्म में लेके आएंगे, two upon three plus four upon nine plus seven upon fifteen, ठीक है। तो अब वही थ्री नाइन फिफ्टीन का हम एलसीएम निकालते हैं। थ्री नाइन और फिफ्टीन, ये पूरा थ्री से हो रहा है तो हम थ्री से ही कर देते हैं। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव, ओके। तो अब हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव। तो क्या होगा यहाँ पे आया फोर्टी फाइव, ठीक है। आपको मेरे ख्याल से सब क्लियर हो रहा होगा, आप ध्यान से सुनना। अब इस थ्री से हम फोर्टी फाइव को डिवाइड करते हैं, ठीक है। फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव होता है और फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी होता है। तो हमने यहाँ पे एक बात और है कि अगर आप अपने जो मैथ्स है उसके कैलकुलेशन की स्पीड बढ़ाना चाहते हो तो आपके जो कैलकुलेशन है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। आपकी जो <clears throat> टेबल है कम से कम टू से ट्वेंटी इतना तो आपकी टेबल जो है कंप्लीट होनी ही चाहिए, ठीक है। क्योंकि इससे क्या होता है कि आपका जो कैलकुलेशन होता है उसकी स्पीड बहुत अच्छी हो जाती है। और जब हम उसकी प्रैक्टिस में रहते हैं, हम रेगुलर मैथ्स को सॉल्व करते हैं, हमारे जो एडिशन होते हैं, जैसे हम लोगों को रेगुलर पता होता है कि हाँ सिक्सटीन में हम इतना प्लस करेंगे तो इतना आएगा, <coughs> डिवाइड करेंगे तो इतना आएगा। क्योंकि ये सब इसीलिए होता है क्योंकि हमें उसके जो मल्टीप्लाई मतलब टेबल होते हैं वो अच्छे से कंप्लीट होते हैं। अगर आपको टेबल कंप्लीट नहीं होंगे तो आप यही सोचते रहोगे कि थ्री से फोर्टी फाइव में क्या होगा, तब आप पहले उसको डिवाइड करोगे उसके बाद आपका आंसर आएगा, है ना। लेकिन अगर आपको टेबल कंप्लीट है तो आपको तुरंत समझ में है कि भाई थ्री से फोर्टी फाइव, फिफ्टीन थ्री से फोर्टी फाइव होता है और आप तुरंत फिफ्टीन से टू को मल्टीप्लाई कर दोगे, है ना।
तो जो टेबल है वो कंप्लीट होना बहुत ज़रूरी है। और फिफ्थ क्लास है तो टू से ट्वेंटी तो टेबल कंप्लीट होना ही चाहिए। नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। ये सब कैलकुलेशन तभी अच्छे से होंगे जब आपको टेबल अच्छे से कंप्लीट होंगे। फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव होता है, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन होता है, ठीक है। अब हम इसको प्लस करेंगे, वन थ्री टू फाइव और टू सेवन, ठीक है। अब हम इसको डिवाइड कर देते हैं, फोर्टी फाइव से सेवेंटी वन, वन टाइम्स जाएगा क्योंकि टू टाइम्स नाइन्टी हो जाता है जो सेवेंटी वन से ज़्यादा है। तो हम इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं। इलेवन से फाइव गया सिक्स और सिक्स से फोर गया टू, ठीक है। इलेवन से फाइव गया सिक्स और सिक्स से फोर गया टू, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, one whole twenty six upon forty five, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया। ओके, तो अब जो आपका ये चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया है। तो आप इसकी प्रैक्टिस करना, आप ये मत सोचना कि आपने वीडियो देख लिया और मुझे समझ में आ गया। <clears throat> देखते समय लगता है कि हाँ आपको ये क्लियर हो गया है, लेकिन आप जब तक इसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे, इसको प्रैक्टिकली बनाओगे नहीं, तब तक आपके जो डाउट्स हैं ना वो क्लियर नहीं होते हैं। जब आप बनाने बैठोगे तब आप बहुत जगह मिस्टेक करोगे, बहुत जगह आपको चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। तो वो चीज़ें तभी क्लियर होती हैं जब आप सवाल समझने के बाद उनको प्रैक्टिस में लाओ, उनको प्रैक्टिस करो, तो आपकी जो डाउट्स हैं वो धीरे-धीरे क्लियर हो जाते हैं। क्योंकि जहाँ आपको मिस्टेक होती है आप वहाँ देखते हो, समझते हो, तो वो चीज़ें आपकी क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। तो आप इसकी प्रैक्टिस करना और नेक्स्ट वीडियो में हम जो नेक्स्ट चैप्टर है इसका वो कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तब तक आप इसकी प्रैक्टिस करना और आप इतना ध्यान रखना कि जब आपके पास <coughs> मिक्स fraction में है तो आपको पहले उसको इम्प्रॉपर fraction में लाना होगा, उसके बाद ही आप उसको सॉल्व करना, ठीक है। तो आप इसकी प्रैक्टिस करो, तब तक के लिए thank you and have a nice day. और अगर आप मेरा वीडियो जो है आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि मुझे भी इससे मोटिवेशन मिलता है कि हाँ जो हम मेहनत करते हैं, जितनी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होती है। और ये मुझे तभी पता चलेगा जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे, वीडियोस को लाइक करोगे, ठीक है। तो thank you and have a nice day.